Everyone this is Shivangi welcome to SHIVclasses. आज हम इस वीडियो में आपका numerical सॉल्व कर रहे हैं जो Cramer's Rule से रिलेटेड है। ये आपका 2019 में आया हुआ है, ठीक है। तो इसको कैसे सॉल्व करते हैं, बहुत ईजी है, ठीक है। 12 मार्क्स का क्वेश्चन है। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी कि कल जो हमने numerical करा था उसमें मुझसे एक मिस्टेक हो गई है, तो वो मैं आपको बता दूँ। पहले कल हमने ये numerical सॉल्व करा था, है ना। तो मैंने P में जो मतलब डिमांड फंक्शन था वो 304 माइनस टू क्यू ले लिया, ठीक है। तो आपको ये करेक्ट करना है। आपको क्या करना है, वहाँ 304 की जगह 300 लिख के खुद से सॉल्व करना है, आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी, ठीक है। मैंने 304 को लेके सॉल्व करा इस क्वेश्चन को, आपको किसको लेके सॉल्व करना है, 300 को लेके सॉल्व करना है। कैलकुलेशन चेंज होगी, बाकी तो पैटर्न वही रहेगा, स्टेप्स वही रहेंगे, ठीक है। तो आप इसको खुद से सॉल्व कर लेना। अब चलिए स्टार्ट करते हैं आज का क्वेश्चन। देखिए ये आपका क्वेश्चन है, तो हमें ये दे रखा है, हमें Cramer's Rule में क्या होता है, एक्स वाई और जेड की वैल्यू निकालनी होती है। तो इसमें एक्स वाई जेड की वैल्यू कैसे निकालते हैं हम, देखो आपको पहले हम इसमें मैट्रिक्स बनाएँगे। मैट्रिक्स के थ्रू हमें यहाँ डिटर्मिनेंट निकालना होता है, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट कैसे निकालें, पहले हम मैट्रिक्स निकाल लेते हैं। ये देखो ये आपको क्या दे रखा है, यहाँ पे एक्स है, एक्स के आगे कुछ नहीं है, जब कुछ नहीं होता तो क्या होता है 1, तो यहाँ के आगे आपका 1 आ गया, फिर क्या एक्स के आगे 2 3, ये ऐसे एज इट इज़ लिख दिया, समझ में आया। ऐसे देखो वाई के आगे जो जो वैल्यू है वो हमने यहाँ लिख दी, जेड के आगे जो जो वैल्यू है वो हमने यहाँ लिख दी। क्लियर हुआ आपको, ठीक है, कि जो भी हमें वैल्यू यहाँ दे रखी है इस तरफ लेफ्ट साइड जो दे रखी है उनको हमने एक बॉक्स में लिख लिया, मीन्स मैट्रिक्स बना लिए। अब हम उसका क्या निकालेंगे, डिटर्मिनेंट। डिटर्मिनेंट मैंने आपको कितनी बार निकालना सिखा दिया है, ठीक है, लेकिन फिर भी हम एक बार कर लेते हैं। जो बच्चे पहली बार वीडियो देख रहे होंगे उन्हें क्लियर हो जाएगा। और अगर आपने प्रीवियस वीडियोज़ नहीं देखी हैं तो देख लेना, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और मैं बार बार बोल रही हूँ जितने भी न्यूमेरिकल्स मैं करा रही हूँ उन्हें करके जाना एग्जाम्स के लिए, चाहे आपका MEC 003 है चाहे MEC 103 है, ठीक है। देखो आप डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, हमें क्या करना है, हमने पहले इस 1 को लेना है, तो इन 1 के क्रॉस में जो है 1 के साथ वाले और जो नीचे वाली वैल्यू है वो कट कर देंगे। क्या बचा 4219, वो हम एक ब्रैकेट में लिख दिया हमने, ठीक है। देन हमने क्या लिया, फिर क्या आता है फॉर्मूले में माइनस आता है, माइनस लगा दिया, ठीक है, यहाँ माइनस आएगा। और फिर माइनस लिया, क्या लिया हमने, 2 लिया, तो ये वैल्यूज़ कट जाएँगी, क्या बचा 2319, वो हमने यहाँ लिख दी, ठीक है। अब हम क्या लेंगे, 3 को लेंगे हम, अब हम किसे लेंगे, 3 को लेंगे, तो ये वैल्यूज़ कट, कट हो जाएँगी, क्या बचा 2342, जो हमने यहाँ लिख दिया। अब हमें क्या करना है, सॉल्व करना है, ठीक है। मैंने आपको बताया भी था कि हम डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं एक मैट्रिक्स का, थ्योरी का क्वेश्चन भी मैं करा चुकी हूँ और उससे numerical भी सॉल्व हो चुका है हमारा उसमें। तो 4 into nine two into one cross multiply होती है और फिर क्या आता है बीच में माइनस आता है, तो 1 बाहर है वो एज इट इज़ रहेगा, 4 इंटू नाइन थर्टी सिक्स, टू इंटू वन टू आ गया, ठीक है। ऐसे ही 2 और 9 1 और 3, ठीक है, टू नाइन जा एटीन माइनस थ्री वन जा थ्री, थ्री एज इट इज़ रहेगा, टू इंटू टू कितना हो गया four, three into four twelve. Clear हुआ? ये वैल्यूज़ आ गई हमारी। अब थर्टी सिक्स माइनस टू कितना हो गया? Thirty four thirty four into one कितना आ गया? थर्टी फोर तो मैंने थर्टी फोर लिख दिया। एटीन माइनस थ्री कितना हो गया? फिफ्टीन ठीक है तो two into fifteen four minus twelve कितना हो गया? माइनस एट ठीक है थ्री बाहर था वो एज इट इज़ लिख दिया। अब इन सबकी मल्टीप्लाई कर देंगे तो thirty four as it is आ गया टू इंटू फिफ्टीन कितना हो गया? Thirty three into minus eight minus twenty four ठीक है माइनस माइनस प्लस कर देंगे, तीस प्लस चौबीस कितने हो गए? फिफ्टी फोर ठीक है fifty four minus thirty four कितना आ गया? माइनस ट्वेंटी डिजिट जिसकी बड़ी होगी उसका साइन आएगा। क्लियर हुआ? पहले हमने डिटर्मिनेंट निकाल लिया, अब हम निकालते हैं इसमें डिटर्मिनेंट एक्स का, फिर वाई का और फिर जेड का, ठीक है? एक्स और वाई का मैंने निकाल के दिखाया आपको, जेड का आपको खुद निकाल के कमेंट करके उसका आंसर ज़रूर बताना है। और इस क्वेश्चन को अच्छे से कर लेना, बहुत ईजी है। अब हम एक्स का डिटर्मिनेंट निकालेंगे, अब इसके डिटर्मिनेंट में क्या चेंज है ये देखो। अब आपको क्या करना है, एक्स वाई का डिटर्मिनेंट निकालने के हम पहले एक्स का निकाल रहे हैं ना, एक्स की वैल्यू हमने कहाँ लिखी थी, आगे लिखी थी। तो अब एक्स की जो वैल्यू है वो हम यहाँ से हटा देंगे और इसकी जगह पे क्या आ जाएँगे, ये तीनों वैल्यू आ जाएँगे। फिर जब हम वाई की वैल्यू निकालेंगे तो ये तीनों को हटा देंगे, उसकी जगह हम किसको लिख देंगे, इन्हीं तीनों को लिख देंगे। और जब जेड का डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो इन तीनों का हटा के इसको लिख देंगे, ठीक है। अब देखो, अब हमने एक्स की जगह क्या लिख दिया, ये आ गया सिक्स सेवन फोर्टीन, ये देखो सिक्स सेवन फोर्टीन था, ठीक है। एक्स वाई और जेड वही रहेंगे, टू फोर टू और थ्री वन नाइन, ये देखो two four two three one nine वो वही रहेंगे। और जब वाई की वैल्यू निकालेंगे तो एक्स और जेड वही पुराने वाले रहेंगे और एक्स की वाई की जगह क्या आ जाएगा, सिक्स सेवन फोर्टीन आ जाएगा। क्लियर हुआ? जब जेड की निकालेंगे तो थ्री वन नाइन की जगह क्या आ जाएगा हमारा, X sorry six seven fourteen आ जाएगा और एक्स और वाई पुराने वाले रहेंगे जो हमने फर्स्ट स्टेप में करे थे, ठीक है। अब इसका डिटर्मिनेंट वैसे ही निकालेंगे हम, कैसे निकालेंगे भाई, हमने क्या लिया है, सिक्स को लिया है, क्रॉस हो जाएँगे value, four two one nine आ गया ब्रैकेट में। फिर हम किसको लेंगे, टू को, तो सेवन फोर्टीन वन नाइन, ठीक है, माइनस आता है। और भाई प्लस माइनस के साइन का ध्यान रखना, अगर डिटर्मिनेंट जो ये आपके मैट्रिक्स है ये माइनस में भी हो सकती है वैल्यू, तो प्लस माइनस का ध्यान रखना आपके भाई, जहाँ माइनस का साइन है वहाँ माइनस लगाना मत भूलना। और अब थ्री को लिया है हमने तो सेवन फोर्टीन फोर टू, ठीक है। अब वही cross multiply, four into two, four into nine and two into one, तो four into nine thirty six, two into one two, seven into nine sixty three, fourteen into one fourteen, fourteen sorry पहले ये कितना होगा, सेवन इंटू टू फोर्टीन, फिर फोर्टीन फोर फोर जो फिफ्टी सिक्स। क्लियर हुआ? इन सबको हमने सॉल्व करा, ठीक है। थर्टी सिक्स माइनस टू कितना हो गया, थर्टी फोर, Thirty six minus two thirty four, sixty three minus fourteen forty nine, fourteen minus fifty six minus forty two. अब मल्टीप्लाई हो गई sixteen two thirty four, two zero four, two into minus forty, sorry forty nine, ninety eight, three into minus forty two minus twenty six. Calculator आपके साथ रहेगा, आप जल्दी जल्दी कैलकुलेशन कर सकते हैं। तो हमारी डी एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, डिटर्मिनेंट ऑफ एक्स कितना आ गया, माइनस ट्वेंटी आ गया। ठीक है, अब हम किसकी निकालेंगे, वाई के डिटर्मिनेंट निकालेंगे। तो वाई के लिए देखो एक्स पुराना वाला आ गया, अब वाई की जगह क्या आ गया देखो सिक्स सेवन फोर्टीन, जेड पुराना वाला ये जो स्टार्टिंग में हमने लिया था। ठीक है, अब वही सॉल्व करेंगे किसको, इनको इग्नोर कर देंगे, ये आ गया। ठीक है, फिर हमने ये टी पॉइंट आ गया तो टू थ्री वन नाइन बचा, तो वो इस ब्रैकेट में आ गया आपका। ठीक है, फिर हमने क्या लिया, थ्री लिया, तो ये जो बचे हैं वो आ गया ब्रैकेट में। अब सॉल्व कर दिया तो डी वाई की वैल्यू भी कितनी आ गई हमारी, माइनस ट्वेंटी आ गई है। ठीक है, अब तो अब आपको सॉल्व करना आ गया होगा कि कैसे करते हैं भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है और बीच में क्या लगाना है, माइनस लगा देना और फिर सिंपल मल्टीप्लाई करके प्लस माइनस जो भी हो रहा है उन्हें सॉल्व कर देना। आपको ध्यान रखना है सेकंड स्टेप में माइनस आएगा, और मान लीजिए सेकंड स्टेप वाली जो आपकी वैल्यू है वो माइनस की है तो उसे ब्रैकेट में रखना। ठीक है, मान लीजिए यहाँ क्या होता है, ये माइनस सिक्स होता तो वो ब्रैकेट में रहता है और नेक्स्ट स्टेप में माइनस माइनस क्या हो जाते हैं, प्लस। जब भी ब्रैकेट के बाहर माइनस है और एक अंदर है तो वो माइनस माइनस क्या हो जाते हैं, प्लस। लेकिन जब डिजिट में होते हैं आगे पीछे माइनस, मान लीजिए ऐसे हैं, ये तो आपको पता भी होगा, माइनस ट्वेंटी माइनस फिफ्टी ऐसे लिखा है तो साइन माइनस का ही आता है और वो क्या हो जाते हैं, प्लस हो जाते हैं। क्लियर हुआ? अब डी जेड की वैल्यू आपको खुद निकालनी है और कमेंट करके बताना है कि भाई डी जेड की वैल्यू क्या है, ये डिटर्मिनेंट ऑफ जेड की वैल्यू क्या है। अब देखो एक्स और वाई की वैल्यू निकलेगी कैसे, भाई आपका एक्स की वैल्यू निकालने का फॉर्मूला क्या है, डी एक्स बाई डी, ठीक है, वाई का डी वाई बाई डी और जेड का डी जेड बाई डी। ठीक है, डी एक्स की वैल्यू भी माइनस ट्वेंटी आई थी, डी की वैल्यू भी माइनस ट्वेंटी कैंसिल आउट होके one. Similarly Y, D Y और डी की वैल्यू, डी तो वही है, ठीक है, डी वाई की वैल्यू माइनस ट्वेंटी आई तो माइनस वन आ गया। अब डी जेड की, मतलब जेड की वैल्यू क्या होगी ये आपको बतानी है, तो उसके लिए आपको डी जेड पहले निकालना होगा। ठीक है, ये रहा डी जेड आपका, तो आपको इसको सॉल्व करना है, कमेंट करके बताना है कि इसका आंसर क्या है। आई होप ये क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। और गाइज आपकी तरफ से रिस्पॉन्स बहुत कम आ रहा है, जिस तरीके से मैं आप लोगों के लिए हार्डवर्क कर रही हूँ, आप लोग वीडियोस तो पूरी देख लेते हैं और उसको लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना भूल जाते हैं। प्लीज़ आप लोगों के सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है, तो please like it and subscribe my channel. Thank you.